अस्सलाम वालेकुम क्लास सेवन स्टूडेंट। आज हम अपना लेक्चर नंबर फाइव स्टार्ट करेंगे। तो कल तक हमने जो पढ़ा वो एडिशन और सब्ट्रैक्शन था इंटीजर का। तो आज से हम क्या पढ़ना शुरू कर देंगे? Multiplication and division of integer. इससे पहले जो हमने कल किया था, उसमें जो हमने एक्सरसाइज आपको होमवर्क के लिए दिया था, उनको थोड़ा एक बार देख लेते हैं। जैसे कि कल मैंने एक होमवर्क दिया था एक्सरसाइज रिकेप एक्सरसाइज का, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का C part and D part. तो सबसे पहला जो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का सी पार्ट है, रिकेप एक्सरसाइज, पेज नंबर क्या है याद रखना, पेज नंबर है इसका एट। तो उसका जो रिकेप एक्सरसाइज था क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, उसका सी पार्ट सारे देख लो, करेक्शन कर लो अगर कोई गलत, कुछ गलत लिखा है तो। सबसे पहले minus nine plus minus six, ये हमारे पास है पहली चीज़ जो सी पार्ट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे हमें एक चीज़ नज़र आ रहा है, हम देख रहे हैं दोनों नंबर पे माइनस है। जब हम दो माइनस वालों को ऐड करते हैं, दो माइनस वालों को ऐड करते हैं, तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, इनके जो न्यूमेरल वैल्यूज यानी यहाँ पे जो नंबर है उनको ऐड कर देते हैं। तो नाइन प्लस सिक्स कितना हो गया, नाइन पे सिक्स एक ऐड कर दोगे कितना हो जाएगा, फिफ्टीन। और हमें पता है जो साइन है ना हमारे पास, उन दोनों साइन की जगह हम क्या लेते हैं, एक साइन नीचे दे देते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर आ गया माइनस फिफ्टीन, ठीक है। पहली चीज़ आप लोगों को समझ में आ गया। अब सेकंड इसमें है फिर लास्ट वाला डी पार्ट, सी पार्ट के बाद डी पार्ट जो मैंने करने के लिए कहा था वो है ट्वेल्व प्लस माइनस सेवन, ठीक है। इसमें हमारा आंसर क्या आएगा, सबसे पहले देखो एक पॉजिटिव है दूसरा नेगेटिव है, हम एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव को ऐड कर रहे हैं। तो हम क्या करते हैं, इनके जो न्यूमेरल वैल्यूज़ है यानी जो नंबर वैल्यूज़ है उन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। तो जो नंबर वाले वैल्यूज़ है न्यूमेरल वैल्यूज़ उनको हम सब्ट्रैक्ट करते हैं। ट्वेल्व में से सेवन सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, कितना हो जाएगा, फाइव, ठीक है। उसके बाद साइन हमें क्या करना है, जो बड़े के साथ साइन है वो कैरी करना है, बड़े के साथ प्लस है इसलिए हमने प्लस फाइव लिखा। और प्लस साइन जो है वो हम दिखाते नहीं है किसी नंबर के फर्स्ट पे, पहले पे अगर हो तो हम वो दिखाएंगे नहीं, ठीक है। इसी तरह से हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो सी पार्ट आप लोगों के लिए करने के लिए कहा था वो ट्राई कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स का सी पार्ट है minus nineteen minus minus seven हमारे पास है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले क्या करो, इस माइनस नाइनटीन को ऐसे ही लिखो, ठीक है। इसको माइनस माइनस प्लस कर दो, प्लस सेवन, ठीक है। अब देखो एक माइनस एक प्लस है, जब भी एक साइन माइनस एक साइन प्लस होता है हम सब्ट्रैक्ट करते हैं किस चीज़ को, नंबर्स को, जो यहाँ पे नंबर है उसको सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। यहाँ पे नंबर नाइनटीन है, यहाँ पे नंबर सेवन है, नाइनटीन में से सेवन सब्ट्रैक्ट कर लो, आ जाएगा आंसर ट्वेल्व, ठीक है। लेकिन बड़े के साथ माइनस साइन है तो हम माइनस को नीचे कैरी कर लेंगे। ये हो गया सी पार्ट। अब डी पार्ट है हमारे क्वेश्चन नंबर सिक्स का डी पार्ट। इसमें क्या है, minus twenty five minus twenty five minus plus twenty nine.
इस क्वेश्चन को एक बार देख लो, प्लस माइनस माइनस हो जाए, ये माइनस ट्वेंटी फाइव को ऐसे ही रखो, ठीक है, और प्लस माइनस माइनस हो जाएगा ट्वेंटी नाइन। अब देखो दोनों साइन माइनस है तो हम न्यूमेरल वैल्यू को ऐड कर देते हैं, यानी नंबर को ऐड कर देते हैं। नाइन प्लस फाइव, वंस को वंस के साढ़े nine plus five fourteen, four one carry on tens पे, वन टेंस पे गया ना, two two four four seven five हो गया। और दोनों पे नेगेटिव साइन है तो हम एक नेगेटिव साइन कैरी कर लेंगे। तो ये हमारा हो गया डी पार्ट भी, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, अगले एक्सरसाइज 1.1 के लिए जो चीज़ें सीखना है उनको थोड़ा सा सीख लेते हैं। पहली चीज़ मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन जो किस चीज़ का ऑफ इंटीजर्स, इंटीजर्स का मल्टीप्लिकेशन कैसे किया जाता है, हम इंटीजर्स को कैसे मल्टीप्लाई करेंगे। तो पहला जो एग्जाम्पल मैं लेता हूँ minus five into minus eight. मान लो मैंने minus five into minus eight को मल्टीप्लाई करना था, इंटू करना था, ठीक है। तो मुझे इसका आंसर क्या आएगा, हम क्या करेंगे, न्यूमेरल वैल्यूज़ को भी मल्टीप्लाई कर देंगे, साइन को भी मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे कि पहले हम साइन को मल्टीप्लाई कर देंगे तो माइनस इंटू माइनस हमेशा प्लस होता है, इसीलिए साइन प्लस आ गया। Five into eight forty, five eight ज़ा फोर्टी। तो इसका क्या करना है, हमें याद क्या रखना है, जब भी हम देखेंगे साइन को तो सबसे पहले साइन को मल्टीप्लाई, माइनस माइनस प्लस, उसके बाद जो न्यूमेरिकल वैल्यूज़ जिसको हम नंबर बोलते हैं वो नंबर को मल्टीप्लाई कर देंगे, फाइव एट ज़ा फोर्टी। फिर से एक क्वेश्चन करते हैं, माइनस थ्री इंटू फोर, तो इसका साइन प्लस है, जब कोई साइन नहीं है प्लस है, इसका साइन माइनस है, तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। पहले साइन को माइनस इंटू प्लस माइनस, हमेशा माइनस इंटू प्लस माइनस होता है, ठीक है। थ्री फोर से कितना हो गया ट्वेल्व। तो मल्टीप्लिकेशन में जो आपको याद रखना है वो ये चीज़ें याद रखना है साइन के मल्टीप्लिकेशन में। जब भी माइनस इंटू माइनस होगा, जब भी माइनस माइनस के साथ मल्टीप्लाई हो रहा होगा तो आपको प्लस आ जाएगा। आपको क्या आ जाएगा, प्लस। जैसे कि यहाँ पे माइनस इंटू माइनस प्लस आ गया। जब क्या होगा, प्लस इंटू प्लस, जब प्लस प्लस के साथ मल्टीप्लाई हो रहा होगा तो आपको आंसर प्लस आ जाएगा। आंसर क्या आ जाएगा, प्लस, यानी दो प्लस मल्टीप्लाई प्लस आ जाएगा, दो माइनस मल्टीप्लाई प्लस आ जाएगा। अगर यहीं पे माइनस इंटू प्लस होगा, एक माइनस एक प्लस, जैसे कि इस क्वेश्चन में एक माइनस एक प्लस, माइनस और प्लस मल्टीप्लाई होने से क्या आता है, माइनस आता है। हमें क्या आता है, माइनस। और लास्ट में एक प्लस एक माइनस, एक प्लस एक माइनस होगा तो उस वक्त भी माइनस, यानी साइन अपोजिट होगा तो हमें माइनस आ जाएगा, साइन अपोजिट होगा तो माइनस, सेम साइन होगा तो हमें क्या आ जाएगा, प्लस, सेम साइन प्लस, ठीक है। ये हो गया मल्टीप्लिकेशन के रूल्स। अब हम जाएंगे डिवीजन में। डिवीजन के रूल्स, डिवीजन में आपको क्या याद रखना है, डिवीजन, Division of integers. Integers के डिवीजन में आपको क्या याद रखना है, इंटीजर्स के डिवीजन में वही याद रखना है। अगर आपके पास दोनों जो नंबर्स है जिन्हें हमें डिवाइड करना है उन दोनों के पास माइनस साइन होगा, जैसे कि माइनस डिवाइडेड बाई माइनस, तो आपके पास आंसर क्या आना चाहिए उस वक्त प्लस आंसर आना चाहिए। क्या आंसर आना चाहिए? प्लस। अगर मान लो दोनों नंबर, दोनों इंटीजर्स वो नेगेटिव इंटीजर्स है, डिवाइड के दोनों इंटीजर्स क्या है, नेगेटिव है। हम जो दो इंटीजर्स को डिवाइड करने जा रहे हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन ले लेता हूँ, four minus four divided by minus two, तो आप क्या करोगे, इसका आंसर आपको क्या आएगा, प्लस में आ जाएगा, और टू को फोर से डिवाइड करने से हमें टू आ जाता है, ठीक है। अब आपको पता चला माइनस दो डिवाइड हो रहा है तो हमें क्या आ रहा है, आंसर प्लस में आ रहा है, ठीक है। इसी तरह से प्लस दो डिवाइड हो रहा होगा तो आपको आंसर क्या आएगा, फिर से प्लस में आ जाएगा। दो प्लस वाले नंबर्स यानी दो प्लस वाले इंटीजर्स अगर हमें डिवाइड करना है तो आंसर प्लस में। अब एक माइनस वाला डिवाइड होगा प्लस के साथ, कोई इंटीजर जो माइनस होगा वो प्लस के साथ डिवाइड होगा तो वहाँ पे आंसर माइनस आ जाएगा। माइनस डिवाइडेड बाई प्लस हमेशा माइनस, और प्लस डिवाइडेड बाई माइनस, अगर हमें प्लस को माइनस से डिवाइड करना है तो वहाँ पे भी आंसर माइनस। तो चार चीज़ें जो ऊपर था वही यहीं पे, minus into minus plus, minus divided by minus भी plus, plus into plus plus, plus divided by plus भी प्लस, माइनस इंटू प्लस हमें क्या था माइनस, और माइनस डिवाइडेड बाई प्लस भी माइनस, और लास्ट में प्लस इंटू माइनस माइनस, और प्लस डिवाइडेड बाई माइनस भी माइनस। ये याद हो गया, दिमाग में हो गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एक एक बार मल्टी डिवीजन को देख लेते हैं। डिवीजन होता क्या है, डिवीजन का मीनिंग ये होता है, जैसे कि अगर मैं कभी भी लिखूँ two into four, two into four कितना हो जाएगा, eight. Two into four eight होता है ना, और हम इसी एट को, इस एट को जो हमारा एट है, इसको अगर हम फोर के साथ डिवाइड कर देंगे, किसके साथ, फोर के साथ, तो हमें आंसर टू आ जाता है। हमें आंसर क्या आ जाता है, टू, ठीक है। दूसरा, इसी एट को अगर मैं टू के साथ डिवाइड कर देता हूँ, अगर मैं टू के साथ डिवाइड करता हूँ तो हमें आंसर क्या आता है, फोर। आंसर क्या आता है, फोर। इसका मतलब जो मल्टीप्लिकेशन करके आंसर आ रहे हैं उस आंसर को किसी भी एक नंबर से डिवाइड कर देगा, किसी भी एक नंबर से, इन दोनों में से किसी भी एक नंबर से मैं डिवाइड कर दूंगा, जैसे कि फोर से मैं डिवाइड कर दूंगा तो दूसरा नंबर आ जाएगा, तो दूसरा नंबर आ जाएगा। और इसी तरह से अगर मैं टू और फोर को मल्टीप्लाई करके एट मुझे आ रहा है और इसमें मैं टू से डिवाइड कर दूँ, टू से इस नंबर से, तो मुझे आंसर ये आ जाएगा। ये होता है डिवीजन, ठीक है। अब चलो हम एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन जो हम अटेंड करेंगे वो है हमारे पास मल्टीप्लिकेशन का। हमें क्या करना है, हमें मल्टीप्लाई करना है। हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई। कौन से नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है वो देख लेते हैं। हमारे पास पहला नंबर है, मल्टीप्लाई करना है zero into thirty, zero and thirty. इसने लिखा है first part, exercise one point one. Exercise क्या है, one point one. Exercise one point one का फर्स्ट पार्ट। अच्छा मैं पेज दूसरा ले लेता हूँ, एक मिनट वेट।
ये हमारे पास आ गया दूसरा पेज। तो हमारे पास क्या एक्सरसाइज 1.1 है, ठीक है। एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ए पार्ट, ठीक है, क्वेश्चन फर्स्ट का ए पार्ट हमारे पास है ज़ीरो एंड थर्टी, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो। देखो जब भी मैं ज़ीरो इंटू थर्टी करूँगा, ज़ीरो को मैं किसी चीज़ से भी मल्टीप्लाई कर दूँ उसका आंसर ज़ीरो आता है, ठीक है। ज़ीरो को जब भी मैं किसी चीज़ से मल्टीप्लाई कर दूँ आंसर हमें क्या आता है, ज़ीरो आता है, ठीक है। बी पार्ट इसी का, बी पार्ट आप खुद करोगे, सी पार्ट मैं कर दूँगा। C part eight and minus seven, eight and minus seven. तो यहाँ पे क्या करना है, हमें एट को माइनस सेवन से मल्टीप्लाई करना है। तो हमें पता चला यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे एक में प्लस एक में माइनस। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले साइन को मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो साइन को मल्टीप्लाई करने से प्लस इंटू माइनस, मैंने कहा था माइनस आता है, ठीक है, प्लस इंटू माइनस माइनस। उसके बाद नंबर को एट सेवन से कितना होता है, फिफ्टी सिक्स, एट सेवन से कितना होता है, फिफ्टी सिक्स। अब इसमें जो बाकी क्वेश्चन है आप लोग एक बार ट्राई कर लो अटेंड करने की। हमने कौन सा छोड़ा आपके लिए, B part, D part, E part, F part. इतना सारा क्वेश्चन आपको कल कर लेना है एक बार, फिर मैं कल करेक्शन भी एक बार दिखा दूंगा।